नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Manish Sisodia को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है और कल दोपहर दो बजे ईडी Manish Sisodia को कोर्ट में पेश करेगी। इस गिरफ्तारी पे अरविंद केजरीवाल का ट्वीट भी सामने आया है, वो ट्वीट आपको दिखा रहे हैं। अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट करके लिखा है कि मनीष को पहले CBI ने गिरफ्तार किया, CBI को कोई सबूत नहीं मिला, रेड में कोई पैसा नहीं मिला, कल बेल पर सुनवाई है, कल मनीष छूट जाते तो आज ईडी ने गिरफ्तार कर लिया। इनका एक ही मकसद है, मनीष को हर हालत में अंदर रखना। रोज नए फर्जी मामले बनाकर जनता देख रही है, जनता जवाब देगी। तो ये ट्वीट अरविंद केजरीवाल की तरफ से आया है। बता दें आपको कि सुबह से ही लगातार लंबी पूछताछ चल रही थी, ईडी के अधिकारी Tihar jail के अंदर गए थे, शराब घोटाले को लेकर सवाल जवाब कर रहे थे, पर अभी बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि ईडी ने Manish Sisodia को गिरफ्तार कर लिया। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. आपने कई बार कहा था कि ईडी जल्द अरेस्ट करेगी, हो गया वही, आखिर क्यों ईडी ने गिरफ्तार किया?
देखिए, ईडी को गिरफ्तार करना ही था, वो इसलिए क्योंकि जो तमाम आरोपी पकड़े गए, ईडी की गिरफ्त में जो लोग आए और ईडी को जो उन्होंने जानकारी दी, जैसे दिनेश शर्मा, उसने पूरी कहानी बताई, दिनेश अरोड़ा, उन्होंने पूरी कहानी बताई कि किस तरीके से वो पैसे के लेन देन में इन्वॉल्व था, किस तरीके से ऐसे बहुत सारे स्टिंग ऑपरेशन भी आए कि जिसमें यह दावा किया गया कि शराब व्यापारी को जो कुछ भी घूस में देना होता था, जैसे एल लाइसेंसीज जिनको दो परसेंट से बढ़ा करके बारह परसेंट कर दिया गया, तो छह परसेंट पैसा आम आदमी पार्टी एक केजरीवाल लेता था और ये पैसा कैश में जाता था। तो एक तो उस वक्त से ही ईडी के कान खड़े हो गए कि इतना सारा पैसा वो आखिर आ रहा है, जा कहां रहा है, किस माध्यम से इसे एक जगह से दूसरे जगह ले फिजिकली ले जाया जा रहा है, हवाला के जरिए विदेश भेजा जा रहा है, क्या किया जा रहा है। तो एक तो ये सवाल था। तो ये जानकारी ऑलरेडी थी कि घोटाला हुआ है। और ये जो होशियार लोग हैं ज्यादा, ये नटवर लाल का जो पूरा गैंग है, वो यही बात तो कहता है कि भाई हर जगह आपने छापेमारी कर ली, घर में पैसा नहीं मिला, ऑफिस में पैसा नहीं मिला, भाई दस हजार करोड़ में अगर किसी ने घोटाला किया होगा तो कुछ तो पैसा होगा। बड़े शातिर हैं ये, क्योंकि ये बता नहीं रहे कि पूरा ऑपरेशन इन लोगों ने कैसे अंजाम दिया। अब Manish Sisodia से पूछताछ इसलिए भी की गई कि एक तो पहले से ये अंदेशा था कि कैश में ट्रांजैक्शन हो रहा है, हवाला ऑपरेटर्स इसमें काम कर रहे हैं, एक। दूसरा, जब ईडी की तहकीकात आगे बढ़ती है तो जिसमें हैदराबाद से जो साउथ लॉबी कहलाता है उसके दो व्यक्ति को इन लोगों ने पकड़ा।
एक का नाम अरुण रामचंद्र पिल्लई, दूसरे का नाम जो कविता मैडम जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी दिन भर, उनके सीए को मालूम ये चला कि 100 करोड़ रुपए कि हम आपके बेनिफिट के लिए दिल्ली के अंदर एक पॉलिसी लेकर के आ रहे हैं, आप हमें सुझाव दो, जो आप जैसा चाहते हो वैसा कानून हम बना देंगे, ताकि फिर आप लोग दोनों हम लोग मिलके लूट सकेंगे। 6% मेरा होगा और बाकी का मुनाफा आपको जितना भी कमाना है आप कमाएं, और ये हमारे लिए इलेक्शन फंडिंग का एक नया सोर्स होगा। अब ये बातें Manish Sisodia के बारे में कि वो इस तरह की मीटिंग्स में इस तरह से पैसे लेकर के इस तरह से चीजें किया, ये सारी चीजें इन्वेस्टिगेशन का पार्ट बनी। और ये जो साउथ लॉबी के जो दो लोग हैं वो पकड़े गए, उन्होंने बताया कि हमने पैसे गोवा में दिए 100 करोड़ रुपए। किस चीज के लिए? शराब की बिक्री के लिए नहीं, नई पॉलिसी लाने के लिए। और इसलिए नई पॉलिसी को तुरंत ही रोल बैक किया केजरीवाल। अभी आया नहीं है, पैसे आ गए। अब पैसा कैसे गया? ईडी ने कहा कि उनके पास सबूत है कि पैसे हवाला ऑपरेटर्स के जरिए वो गोवा पहुंचा। इसका पूरा ट्रेस इनके पास है। ईडी ये दावा कर रही है कि हमारे पास पूरा मनी ट्रेल है कि कहां कहां से पैसा किस किस हाथ से गया। और Capital TV के दर्शक इस चीज को समझेंगे। हम लोग लगातार कहते आ रहे हैं कि ईडी ने दूसरे रास्ते से इसको पकड़ने की कोशिश की कि जैसे पैसा आम आदमी पार्टी को गया तो वो होर्डिंग लगाने में खर्च हुआ होगा, वहां प्रचार प्रसार में खर्च हुआ होगा, वहां कोई मीडिया देख रहा होगा, कोई सोशल मीडिया देख रहा होगा, कोई मीडिया के लिए पैसे दे, उगाही दे रहा होगा, तो वो पैसा कहां कहां किस किस चैनल के जरिए आया रिवर्स में, वहां से इन लोगों ने ये किया। अब इतने सारे तथ्यों के साथ आज सवेरे से पूछताछ की गई। Manish Sisodia ठीक वही चीज कि हम बता नहीं सकते, ये नहीं सकते, वो सारी चीजों को बचाने की कोशिश में था और इसीलिए ईडी ने इसे गिरफ्तार किया है कि ताकि ये तो कल छूट जाएगा अगर जमानत हो जाती है। CBI के केस में वैसे भी जमानत मिल जाती है कि आप ये समझिए बेल हर व्यक्ति का राइट है, किसी को बेल डिनाई किया जा रहा है तो आप ये समझिए कि उसके लिए पूरी तरह से कोर्ट कन्विंस्ड है कि इसको जेल में रखा जाए, अदरवाइज हिंदुस्तान में जो कानून है उसके मुताबिक किसी को जेल में रखना ये कानून के नजरिए से ठीक नहीं माना जाता, लेकिन चौदह दिन के आपको CBI हिरासत में भेज दिया गया। तो कल सुनवाई थी तो आज ईडी ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करने से क्या होगा कि अब इनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलेगा और उसके तहत इन पे कार्रवाई होगी, निकलना बड़ा मुश्किल होगा।
वही हाल होगा जो सत्येंद्र जैन का हो रहा है।
वही हाल होगा सत्येंद्र जैन का हुआ, वही हाल होगा जो अनिल देशमुख का हुआ, वही हाल होगा जो नवाब मलिक का हुआ। तो ये तमाम लोग अब इसलिए ये जो है कल बैंड पार्टी बाजा के साथ जो है ये जंतर मंतर पे हल्ला करेंगे कि देखिए हम तो सवाल उठा रहे थे, लेकिन ये लोग जो है जो स्कूल बना रहा था उसको वो जेल में डाल रहे हैं। भाई स्कूल बना रहे थे, अच्छा काम कर रहे थे, चलो उसको भूल जाओ, लेकिन स्कूल बना रहे थे इसका मतलब ये नहीं कि तुमको शराब में चोरी करने की इजाज़त दी जाए। तो ये सारी चीज़ें हुई है, तो इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि ईडी एक्शन में आ गई है, उनके पास सबूत है, कोर्ट में उसे कल पेश किया जाएगा और कोर्ट में बताया जाएगा कि जो शख्स है जो दिल्ली का शराब मंत्री है, इसने इस तरह से मनी लॉन्ड्रिंग की है, हम तहकीकात करेंगे, इसको अपनी कस्टडी में या फिर जुडिशल कस्टडी में भेजा जाएगा, ये तो आगे कोर्ट तय करेगा। लेकिन बड़ी मुसीबत केजरीवाल के लिए और बहुत बड़ी मुसीबत Manish Sisodia के लिए, अब इनका निकल पाना बड़ा मुश्किल लग रहा है।
धन्यवाद जानकारी के लिए। तो Manish Sisodia का अब जेल से बाहर आना काफी मुश्किल होगा, क्योंकि जिस तरह से लगातार ईडी हो या CBI जांच एजेंसियां लगातार जांच पड़ताल कर रही है, उन्हें एक के बाद एक जो सबूत हाथ लग रहे हैं उससे ये जाहिर है कि बड़ी तादाद में शराब घोटाला हुआ है और मुख्य आरोपी Manish Sisodia है, जिसको लेकर आज ईडी लगातार सुबह से आठ घंटे के करीब करीब लंबी पूछताछ के बाद ईडी ने एक्शन ले लिया और आखिरकार ईडी ने Manish Sisodia को गिरफ्तार कर ही लिया। कल दोपहर ठीक दो बजे ईडी Manish Sisodia को कोर्ट में पेश करेगी। अब देखना होगा कि कोर्ट की तरफ से Manish Sisodia को और कितना बड़ा झटका लगता है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन भोला के साथ मैं पूजा, Capital TV.